Welcome back friend, मैं नीतेश आपका दोस्त। एक बार हम लोग फिर से technical analysis समझेंगे कि मार्केट की फोरकास्टिंग क्या रह सकती है प्रोबेबल। एक आज बहुत इंटरेस्टिंग चीज और आपके साथ में शेयर करूंगा, that is pair trading. तो हमारा एक कोई अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुआ है, क्यों ट्रेड किया जा सकता है, मैंने भी खुद किया हुआ है, तो उसके बारे में हम समझने की कोशिश करेंगे पार्ट टू में। तो पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं टेक्निकल से कि मार्केट में क्या अपॉर्चुनिटीज पॉसिबल हैं based on charts, and also we will try to understand कि दूसरे भी पैरामीटर या डेटा के बेसिस पे क्या अपॉर्चुनिटी मार्केट में एग्जिस्ट कर सकती है। सबसे पहला ये हमारा निफ्टी का चार्ट है, this is weekly chart. अगर हम वीकली चार्ट को समझने की कोशिश करें तो आपको दिखाई देगा दो हफ्ते पहले कुछ सेलिंग आई थी and market is trading inside a weekly bar. तो अभी क्या है कि आप ना बाय कर सकते हो ना सेल कर सकते हो। रीजन is कि आप एक बेसिकली एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहे हो, ऐसा हम वीकली देखने से समझ में आता है। डेली में अगर जाके चेक करेंगे तो कहीं ना कहीं ये जो वीकली में सेलिंग थी उसी के अंदर में हम लोगों का बाइंग है। लेकिन आप थोड़ा सा छोटे टाइम फ्रेम में जाओगे, वन आवर और टू our में, तो आपको एक थोड़ा शार्प पॉइंट दिखाई देगा। This is something कि यहां से मार्केट ऊपर जाने के लिए दो अटेम्प्ट कर चुका है, एक यहाँ पर और एक फ्राइडे के सेशन में। तो बेसिकली क्या पॉसिबिलिटी है, यहाँ से जरा भी गैप अप हुआ, शॉर्ट कवरिंग आएगी, मार्केट ऊपर जाने के फर्दर चांसेस रहेंगे। काफी वॉलेटाइल सेशन यहाँ पे रह चुके हैं। ये गैप अप था, फिर डाउन हुआ, फिर अप हुआ, फिर डाउन हुआ, फिर डाउन हुआ इन that case. तो यहाँ पर काफी फाइट ऑलरेडी इस एरिया में मार्केट में हो चुकी है। जो भी अब मूव होगा वो फाइनल होगा। तो पॉसिबिलिटीज हैं कि अपसाइड का मूव हो सकता है। एक बार का यहाँ से सेल ऑफ आ चुका, फिर से मार्केट ने एक अच्छी कोशिश की थी फ्राइडे के सेशन में। तो ऐसा हमें चार्ट्स नॉर्मल तरीके से देखने पर समझ में आ रहा है। दूसरा एक साथ के साथ देखें कि यू एस मार्केट कहाँ बंद हुए थे, तो दो सौ पॉइंट्स अच्छे पॉजिटिवली क्लोज हुए थे। नेक्स्ट देखना पड़ेगा हमें कि मॉर्निंग में क्या रहता है, तो वो हमारा काफी इंपैक्ट करेगा मंडे के सेशन। इसके सिवाय हम दूसरा एक बात करें कि F I S D I S की डेटा क्या थी, तो मुझे ज्यादा कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, आप खुद ही देख सकते हो सारा का सारा F I S D I S index future everything, it was quite good data on Friday session. तो इससे हमें निकल के क्या आता है, मार्केट में स्ट्रेंथ कल के लिए हो सकती है। हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज देखना है, कल मॉर्निंग में या फर्स्ट हाफ में कोई नेगेटिव क्यूज तो नहीं है। प्रीवियसली या वीकेंड का डेटा या वीकली डेटा आप किसी भी तरीके से समझें वो पॉजिटिव है, तो डेटा में भी हम लोग पॉजिटिव देख रहे हैं और आपका चार्ट भी काफी पॉजिटिविटी शो कर रहा है। इसी के साथ मैंने एक ट्रेड और अपना बनाया हुआ था जिसको मैं बैटमैन स्ट्रेटजी का नाम दे रखा हूँ आपके सामने। तो बेसिकली उसमें भी अगर आप बात करोगे तो इसको मैं बेसिक एग्जिट करने के मूड में थोड़ा सा था, बट मैंने उसको होल्ड किया। रीजन is कुछ ना कुछ ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे मार्केट स्लाइटली पॉजिटिव नजर आ रहा था ऑन फ्राइडे सेशन। तो अभी भी ये होल्ड पर है और रीजन क्या है कि आप इस पे ऑफ से कहीं ना कहीं समझ पाओगे मार्केट जितना ऊपर जाएगा उतना ये मेरी पॉजिटिविटी बढ़ाएगा। तो इसमें मेरा बेसिकली डेल्टा पॉजिटिव है, थीटा पॉजिटिव है, तो यहीं कहीं मार्केट रहेगा या पॉजिटिव साइड जाएगा तो मेरा प्रॉफिट तो मेरा प्रॉफिट इंक्रीज होने वाला है। अगर मार्केट थोड़ा डाउन जाएगा तो मुझे काफी चांस मिलेगा। बीच में ये जो लॉस है ये एक्सपायरी वाले दिन होगा, अभी नहीं होगा, तो धीमे धीमे इंक्रीज होगा, तब तक मैं इसको प्रॉफिट में कन्वर्ट करके जीरो लॉस जीरो प्रॉफिट पर एग्जिट कर सकता हूँ। तो ये आपके दो तीन पार्ट हो गए। टेक्निकल के आधार पर आपने समझा मार्केट में क्या चल रहा है, आपने ग्लोबल क्यूज देखे, आपने डेटा देखा, साथ के साथ मैंने बताया कि ऑप्शन सेलिंग का सेटअप में अभी भी होल्ड पर है, क्यों है उसका एक कहीं ना कहीं वैलिड रीजन मैंने समझाने की कोशिश की। Now next point is that is very much important, that is our pair trading. तो pair trading में मैंने एक आइडिया शेयर किया हुआ था जिसमें मैंने खुद ट्रेड किया हुआ है। मैं डिस्क्लोजर दे देना चाहता हूं कि कोई भी आप ट्रेड करें तो अभी जो मैं शेयर कर रहा हूं या जो मैंने किया हुआ है that is just my view for your study. तो आपको खुद एनालाइज करना है, अपना रिस्क समझना है, उसके बेसिस पर ही अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। ये जो भी इनपुट है वो आपके एजुकेशनल पर्पज से मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। तो बेसिकली pair trading हम लोगों ने एक बहुत शॉर्ट वीडियो मैंने यूट्यूब पर बनाया हुआ था जिसमें समझाया था दो स्टॉक्स रहते हैं आपके, ये मेरा यूट्यूब चैनल रहेगा, इस पर एक छोटा सा शॉर्ट वीडियो बनाया था। दो स्टॉक रहेंगे, कोरिलेटेड रहेंगे, को इंटीग्रेटेड रहेंगे, किसी खास वजह से या किसी स्पेसिफिक रीजन की वजह से दो स्टॉक एक दूसरे से डेविएट हो जाते हैं। उन्हीं स्टॉक्स को हम पकड़ के लाएंगे, एक को सेल करेंगे, दूसरे को बाय करेंगे।
तो ये आपके सामने है H D F C bank and H D F C limited का चार्ट। तो बेसिकली आप देख पा रहे होंगे कि अभी इन दोनों में काफी डिस्टेंस मेंटेन हो रखी है। H D F C limited comparatively bank से ऊपर है, H D F C bank थोड़ा सा स्लाइटली उससे नीचे है, तो दोनों में एक अपॉर्चुनिटी क्रिएटेड है। इसके आधार पर हम कहीं ना कहीं इस ट्रेड को बना सकते हैं। ये एक जनरल डेटा था, कुछ एक मॉडल के बेसिस पे, एक ही नॉर्मल मॉडल है जिसमें हम लोग एक कहीं ना कहीं जो एक डेटा सेट है उसका हम मीन निकालते हैं, मिडिल पॉइंट निकालते हैं, उसके आधार पर फिर वो कितना उस मीन से दूर जा चुका है उसको हम लोग न्यूमेरिकल फॉर्म में कैलकुलेट करते हैं। तो ये बेसिकली ब्लू लाइन जो है वो आपका कहीं ना कहीं प्राइस को रिप्रेजेंट कर रही है, और जो बीच में ऑरेंज कलर या रेडिश कलर का लाइन है वो बेसिकली आपका एक सेंटर पॉइंट है। तो ये बेसिकली एक मेरा ट्रेडिंग का कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर में से मैंने कुछ सिंपल फॉर्म में आपको समझाने की कोशिश की है। तो मैंने खुद भी ट्रेड लिया हुआ है, गॉड नोज प्रॉफिट हो गया लॉस हो गया, the thing is I am following my system. तो उसके पीछे का कहीं ना कहीं एक ही लॉजिक था। तो इसी तरीके से हम लोग ग्रो करते रहेंगे, प्रॉफिट बनाते रहेंगे, मार्केट को समझते रहेंगे, एनालिसिस करते रहेंगे। मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगी, जो मैंने यूट्यूब चैनल को अपना ओपन किया है इस पे काफी इनिशिएटिव करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इस चैनल को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। मैं जो भी मटेरियल लेके आऊंगा वो जेन्युइन होगा, टाइम पास का नहीं होगा। जो कुछ भी होगा वो मेरे ट्रेडिंग से रिलेटेड, एक्सपीरियंस से रिलेटेड ही डिकोडेड चीजें होंगी। मैं कोशिश करूंगा नॉइसलेस वीडियो बनाऊं, जो कुछ भी होगा शार्प होगा और बेटर क्वालिटी देने की कोशिश रहेगी। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।